हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए चार ब्रेकआउट स्टॉक लेके आया हूँ। जब कल कल यानी कि 10 अगस्त 2023 को अगर वो लेवल के आसपास मिलते हो तो आप उसमें एंट्री कर सकते हो। तो उससे पहले अपने जो 9 अगस्त को ट्रेड दिए थे उसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो अपने चार ट्रेड दिए थे, सिर्फ उसमें से टाटा मोटर्स था वो एक्टिव हुआ था 615 के ऊपर अपने बाय बोला था, स्टॉक अच्छे से रिवर्स भी मारा था और 622.55 में अभी क्लोज है, यानी कि स्टॉक ने बहुत अच्छी रैली दिखाई। 624 का भी हाई मारा था, लेकिन अपना जो टारगेट है वो एक से तीन दिन में आराम से आ सकता है, तो वो आपको पता चलेगा। कल का अगर वीडियो देखोगे तो टारगेट कौन सा है वो भी पता चल जाएगा। ntpc नॉट एक्टिव था। नॉट एक्टिव का क्या मतलब होता है गाइस और इनवैलिड का क्या मतलब होता है, अभी मैं आपको चार्ट पे बस समझाऊंगा तो आपको, क्योंकि बहुत सारे लोग समझ में नहीं आ रहा कि इनवैलिड क्या होता है और नॉट एक्टिव क्या होता है, तो मैं आपको चार्ट पे समझाऊंगा। तो ntpc भी नॉट एक्टिव था, lic housing finance buying level के ऊपर गया नहीं और स्टॉप लॉस लेवल के नीचे चला गया था, तो वो भी इनवैलिड हो गया। यहाँ पे अपने 95% एक्यूरेसी थी, अगर कॉल एक्टिव होता तो। कंडीशनल बाइंग था लेकिन कॉल एक्टिव नहीं हो पाया तो वो इनवैलिड हो गया। एसडीबीएल में भी सेम हुआ, बाइंग लेवल के ऊपर गया नहीं, स्टॉप लॉस लेवल दिया था उसके नीचे चला गया, तो वो क्या होता है, इनवैलिड सेटअप होता है। तो गाइज अगर आप पहली बार Telegram चैनल पे आए हो तो प्लीज आप चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख सकते हो। और आपको क्या है कि यहाँ पे लाइव मार्केट में ट्रेड मिलते रहेंगे। ट्रेड यानी कि अपने लो रिस्क वाले ट्रेड होते हैं, Twitter पे भी जो मिलते हैं वहाँ पे आपको यहाँ पे अपडेट मिलती रहती है। और अगर आपको प्रीमियम Telegram चैनल ज्वाइन करना है तो यहाँ पे आपको पिन मैसेज में उसका भी डिटेल मिल जाएगा। तो इसका फायदा क्या है मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा, एक मिनट लूंगा लेकिन आपको समझ में आ जाएगा। तो देखोगे तो ये सब अपना पोजिशनल ट्रेड है, तो आपको यहाँ पे वो देखना है कि यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड कितना है, यानी कि आपने सोचा भी नहीं होगा एक महीने में थर्टी थर्टी परसेंट रिटर्न देने वाले भी स्टॉक अपने प्रीमियम मेंबर्स को देते रहते हैं। उसके पीछे का मेन रीजन क्या है, थर्टी परसेंट क्यों आता है, क्योंकि नॉर्मली अगर आप पोजीशन लोगे तो आपका वो स्टॉक अगर पाँच दस परसेंट आएगा तो वहां पे आप क्या करोगे, प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर जाओगे। लेकिन अगर आप प्रीमियम Telegram चैनल ज्वाइन करोगे तो आपको मेंटर मिलेगा, एज ए मेंटर आपको गाइडेंस मिलेगा कि आपको इसको होल्ड करके रखना है, स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है, टारगेट को ट्रेल करते रहना है और जितना हो सके उसमें से मैक्सिमम रिटर्न जनरेट करने का ट्राई करना है। तो आपको ये सब प्रीमियम Telegram चैनल में सीखने को भी मिलेगा। और मेन होता है ट्रेडिंग फॉलोअप। ट्रेडिंग तो ट्रेड तो ले लेते हो, जैसा कि मैंने टाटा मोटर्स आपको दिया है, आपने ले भी लिया होगा, लेकिन बहुत सारे लोग अभी निकल भी गए होंगे। तो आपको ये गाइडेंस मिलता रहेगा मेंटर एज ए मेंटर कि आपको इसको होल्ड करके रखना है, कभी कुछ न्यूज आ गया तो अर्ली एग्जिट भी करना है, वो सब आपको ट्रेडिंग फॉलोअप मिलता रहेगा। और अपने लाइव सेशन में भी आपको ये ट्रेडिंग साइकोलॉजी, रिस्क मैनेजमेंट वो सब सीखने को मिलेगा, वो भी नॉमिनल चार्ज। नॉमिनल यानी कि आपने सोचा भी नहीं होगा, सबसे नॉमिनल चार्ज में आपको प्रीमियम Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो अगर आपको करना है, अदरवाइज अपने यहाँ पे भी अच्छे अच्छे ट्रेड देते रहते हैं। तो अभी मैं आपको <clears throat> चार स्टॉक बताऊँगा जो आपको क्या करना है, बाय करना है, उसमें फिर से वही रहेंगे। दो अपने जो नॉट एक्टिव हुए थे तो मैं आप यहाँ पे आपको थोड़ा समझा देता हूँ कि इनवैलिड सेटअप होता क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग को समझ में नहीं आता। तो देखो गाइस, अपने दो लेवल देते हैं, ध्यान से देखना गाइस, अपने यहाँ पे दो लेवल देते हैं, एक होता है, एक बाइंग लेवल होता है और एक वाला होता है स्टॉप लॉस लेवल होता है। स्टॉक समझो कि दोनों के बीच में कल ओपन होता है गैप अप, मतलब सॉरी दोनों के बीच में ओपन होता है, वहाँ से अगर समझो पहले ऊपर का लेवल ब्रेक करेगा तो क्या हो जाएगा, कॉल एक्टिव हो जाएगा, वहाँ पे आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है। लेकिन समझो कि स्टॉक दोनों के बीच में ओपन होकर पहले नीचे आ गया है तो वो आपका इनवैलिड सेटअप हो जाता है। तो आज LIC housing में हमने इनवैलिड सेटअप क्यों लिखा है, क्योंकि स्टॉक देखोगे तो दोनों के बीच में ओपन हुआ था, अपना क्या लेवल था? 441 के ऊपर बाय था, 428 के नीचे आपका स्टॉप लॉस था। तो स्टॉक देखो दोनों के बीच में ओपन होकर 428 के नीचे पहले ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया, तो वो अपना इनवैलिड सेटअप हो जाता है। उसके बाद आपको ये पूरा जो लेवल दिया है वो इनवैलिड हो जाता है। उसके बाद वो स्टॉक को आपको हटा देना है, उसका वेट एंड वॉच नहीं करना। और दूसरा होता है नॉट एक्टिव. नॉट एक्टिव का क्या मतलब होता है, जैसे कि ntpc में कल अपने दिया था 221 का ऊपर बाइंग लेवल था और <coughs> सॉरी 214 का अपना स्टॉप लॉस लेवल था। तो स्टॉक देखोगे तो आज पूरे दिन में दोनों के बीच में ओपन होके यही रेंज में यानी कि इनसाइड बार ही बना है, यानी कि इसको नॉट एक्टिव बोल सकते हो। नेक्स्ट डे भी एक्टिव हो सकता है। तो अभी नेक्स्ट डे कब एक्टिव होगा, फिर से वही लेवल ब्रेक करेगा तभी एक्टिव होगा। अगर नेक्स्ट डे भी नीचे चला गया तो फिर वो इनवैलिड हो जाता है। तो जब तक इनसाइड बार बनाता है स्टॉक तब तक नॉट एक्टिव में काउंट होता है, वो आपको ध्यान में रखना है। जैसे कि अपने फ्राइडे को एक्साइड दिया था, नॉट एक्टिव था, तो वो कब एक्टिव हो गया, मंडे को एक्टिव हो गया था। तो वो आपको ऐसे ध्यान में रखना है कि नॉट एक्टिव का मतलब क्या है और इनवैलिड सेटअप का मतलब क्या है। तो अभी अपने चलते हैं, पहले ntpc को सेम टू सेम कल जैसे ही बाय करने का ट्राई करना है। यहाँ पे देखोगे तो दो घंटे की कैंडल के ऊपर स्टॉक का नाम है ntpc. बाय करने का रीजन कौन सा है, बाय ऑन डिप विथ एडीएक्स है, चैनल का ब्रेकआउट पॉसिबल है। तो बाय ऑन डिप विथ एडीएक्स होता है कि अगर किसी ने वीडियो नहीं देखा तो मैं यहाँ पे आई बटन पे लिंक दे दूँगा, वहाँ पे जाके आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बहुत अच्छी STRATEGY आपको सस्ते में मिल रही है और ये STRATEGY से आपको 90% पता चलेगा कि स्टॉक वहाँ से रिवर्स मार रहा है कि नहीं मार रहा है। और उसके साथ साथ अगर आपको कोई और इंडिकेटर मिल जाता है तो आपकी एक्यूरेसी और बढ़ जाती है। जैसे कि आप यहाँ पे अपने को देखो दो घंटे में एडीएक्स की वैल्यू 25 के ऊपर है, विलियम्स आर की वैल्यू माइनस अस्सी है, यानी कि अपने को यहाँ से ही पता चल गया स्टॉक अभी ज़्यादा नीचे नहीं गिरेगा और यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है। लेकिन आपको सीधा इसके दम पे ले नहीं लेना, आपको वहाँ पे कोई पैटर्न का ट्राई करना है कि कोई और पैटर्न बन रही है कि नहीं बन रही। तो यहाँ पे देखो पूरा चैनल का बन रहा है, तो अपने यहाँ पे और कॉन्फिडेंस आता है कि चैनल का भी ब्रेकआउट होगा और ये सेटअप तो ऑलरेडी बोल ही रहा है कि स्टॉक ऊपर जाएगा, यानी कि आपकी एक्यूरेसी और बढ़ जाती है। तो आपने ये देखोगे तो ये बड़ी सी मदर कैंडल बनाई थी, उसके अंदर ही स्टॉक दो दिन से ट्रेड कर रहा है। तो अभी आपको करना क्या है, ये मदर कैंडल के हाई के ऊपर बाय करना है और स्टॉक में ऊपर की साइड अच्छी रैली आ सकती है। अभी क्लोजिंग है दो सौ अठारह उन्नीस के आसपास है, तो आपको 221 के ऊपर ही बाय करना है। दो तेरह पॉइंट पाँच का स्टॉप लॉस लगाना है 240 के टारगेट एक से तीन दिन में स्टॉक दिखा सकता है, लेकिन पहले ऊपर का लेवल कॉल आएगा तभी अपना कॉल एक्टिव होगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो ntpc पहला स्टॉक हो गया है जो आपको बाय करना है। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि ये इस सेटअप क्यों इतना मतलब मैं आपको ज़्यादा बार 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 बोलता रहता हूँ बार विथ एडीएक्स वाला। तो इसका बेस्ट एग्जांपल है, आपको भी पता है टाटा मोटर्स। आपको पता है कि अपने back to back Sunday Monday ये स्टॉक को रेकमेंड किया था, यहाँ पे रेकमेंड किया, उसके ऊपर गया नहीं तो नॉट एक्टिव हो गया, इसके ऊपर गया नहीं इनवैलिड हो गया एक्चुअली नॉट एक्टिव नहीं क्योंकि नया लो मार रहा था, यहाँ पे भी नॉट एक्टिव और कल फिर से स्टॉक को आपने दिया था, इसके ऊपर यानी कि 615 के ऊपर, और स्टॉक ने आज फाइनली रिवर्सल मार दिया। कल के वीडियो में भी अपने क्लियर कट बोला था कि ये स्टॉक का स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन रहने वाला है, यहाँ से 90 परसेंट रिवर्सल आ सकता है, क्योंकि अपने को ये पता है कि डिमांड जोन तो यहाँ पे है ही है, लेकिन उसके साथ बार विथ एडीएक्स भी था। एडीएक्स की वैल्यू देखो 25 के ऊपर है, विलियम्स आर की वैल्यू कल माइनस अस्सी थी, इसलिए अपने को ये सेटअप से पता था कि यहाँ से स्टॉक में 90 परसेंट रिवर्सल आ सकता है, और स्टॉक ने सेम टू सेम ऐसा ही किया, भले दो दिन एक्टिव नहीं हुआ लेकिन आज एक्टिव हुआ और स्टॉक ने अच्छी रैली दिखाई और आराम से स्टॉक अपने जो टारगेट दिया 640 का वो ये क्या दो दिन में अचीव कर लेगा। तो अभी बहुत सारे लोग क्या करेंगे यहाँ पे, देखो गाइज मैं आपको टिप दे रहा हूँ कि बहुत सारे लोग अभी क्या करेंगे, मैंने जैसे कि बोला कि 640 पे तो जाएगा ही जाएगा, तो अभी आप क्या करोगे यहाँ पे 622 23 चल रहा है वहीं पे जाके सीधा बाय कर लोगे। बाय करोगे नो डाउट स्टॉक अच्छा है, ऊपर भी जाएगा, लेकिन गाइज आपको ध्यान में रखना है जब भी कोई ट्रेड लेते हो तो कम से कम वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड तो होना चाहिए। वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड होगा तो वो आपको अच्छे से ट्रेड नहीं कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पे देखो जिसने 615 पे लिया उनके लिए सबसे बढ़िया है स्टॉक, लेकिन अगर 622 पे लिया उनके लिए यहाँ पे रिस्क कितना है, 622 से 605 का नीचे टारगेट है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो क्लियर कट पंद्रह <clears throat> कितना हुआ, सत्रह रुपीज का आपका रिस्क हो गया। अभी सत्रह रुपीज के रिस्क में आप देखोगे तो यहाँ से आपको सामने कितना मिलेगा, छह सौ बाईस सत्रह, यानी कि वन इस टू वन का ही हुआ। तो वो आपको ध्यान में रखना है, जितना हो सके इतना आपको जो लेवल पे दिया वही पे लेवल पे बाय करने का ट्राई करना है। अगर स्टॉक में रैली मिस हो जाती है तो वेट एंड वॉच करना है, दूसरे स्टॉक बाय कर सकते हो, लेकिन ट्राई करना है कि रिस्क रिवॉर्ड कम से कम वन इस टू टू का होना चाहिए। तो ऐसे ही मैंने आपको बताया कि आपको ध्यान में रख के ट्रेड करना है। अभी मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है L I C housing finance. L I C housing finance को बाय करना है, सेम अपने कल भी नॉट एक्टिव था, सॉरी नॉट एक्टिव नहीं था, इनवैलिड था, लेकिन अभी भी बाय कर सकते हो डेली चार्ट के ऊपर। स्टॉक का नाम है L I C housing finance. Stock ऊपर गया, रिजेक्शन मारा, ऊपर गया, रिजेक्शन मारा, फाइनली ब्रेकआउट देके ऊपर गया। उसके बाद कल रिटेस्ट किया, लेकिन रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर नहीं गया था। अपने नॉर्मली क्या करते हैं, कोई भी स्टॉक जब भी नीचे गिरता है तब अपने गिरते हुए स्टॉक को बाय नहीं करते, ऑलवेज रिवर्सल का वेट करते हैं, उसके बाद ही बाय करते हैं। उससे आपको क्या बेनिफिट होगा कि आपकी एक्यूरेसी और बढ़ जाएगी। क्योंकि अगर देखो मैंने तो बोल दिया आपको कि यहाँ पे डिमांड जोन है, तो आपने समझो कि यहाँ पे स्टॉक जैसे ही गिरा यहाँ पे बाय कर लिया तो कल स्टॉक हल्का सा नीचे जाके भी ऊपर जा सकता है, तो आपका स्टॉप लॉस खा के जाएगा, उसका कुछ मतलब नहीं है। उससे अच्छा तो स्टॉक भले थोड़ा महंगा मिले लेकिन आपको रिवर्सल का वेट करना है, कंफर्मेशन मिले उसके बाद ही बाय करना है। तो आपका रिटेस्ट कैंडल आज नया बन गया है क्योंकि नया लो मारा था, तो रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर आपका बाय बनता है और रिटेस्ट कैंडल का लो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो अभी क्लोजिंग कहाँ पे 430 पे है, तो 434 यानी कि आज के हाई के ऊपर बाय करना है। आज का लो यानी कि 424 का आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। चार सौ चौपन का टारगेट एक से तीन दिन में स्टॉक दिखा सकता है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है 434 के ऊपर जाएगा तभी। अगर कल समझो कि स्टॉक 434 का हाई मारेगा तो भी अपना कॉल एक्टिव नहीं होगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे आप देखोगे तो आज क्या लिखा है यहाँ पे, एक मिनट, यहाँ पे टाटा मोटर्स में देखोगे तो क्या लिखा है, बाइंग लेवल कौन सा है, 615.1 है। एक्चुअली क्या बोला था कल, कल के वीडियो में बाय अबो 615 यानी कि आपको 10 पैसा ऊपर ही बाय करना है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो इसको भी आपको कल बाय करना है तो 434.1 आपका बाइंग प्राइस होना चाहिए, वो आपको ध्यान में रखना है। गाइज ये छोटी छोटी चीजें अगर आप गलतियां नहीं करोगे तो फ्यूचर में आपको बहुत हेल्प होगा, लेकिन गलती कर बैठोगे तो उसका फिर आपको पनिशमेंट भी मिलेगा, आपका स्टॉप लॉस भी हो सकता है, वो आपको ध्यान में रखना है। क्योंकि अपने लेवल बहुत एक्यूरेट होते हैं, कभी-कभी वो लेवल ट्रिगर ही नहीं होते, कभी-कभी 434 से भी स्टॉक रिवर्स मारता है। इसलिए आपको ऐसा सोचना ही नहीं कि मैंने बोला तो एक्टिव हो जाएगा तो सस्ते में 433 चल रहा है वहीं पे बाय कर लिया, ऐसा नहीं करना, वो आपको ध्यान में रखना है। अभी मैं आपको तीसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है ceatltd। CEAT को आपको बाय करना है, उसके पीछे का मैं आपको लॉजिक समझा देता हूँ। डेली चार्ट के ऊपर स्टॉक का नाम है CEAT, बाय करने का रीजन कौन सा है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, बार एडीएक्स है। तो यहाँ पे सिंपल सा देखोगे तो ट्रेंड लाइन का यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है और यहाँ पे भी स्टॉक ने हल्का सा ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेने के आसपास आके यहाँ से रिवर्स मार सकते हैं। अगर कल गिरता है तो भी यहाँ पे आप बाय कर सकते हो, यानी कि स्टॉक को अभी इसमें कंडीशनल बाइंग नहीं करने, क्योंकि यहाँ पे देखोगे तो एडीएक्स की वैल्यू 25 के ऊपर है, विलियम्स आर की वैल्यू माइनस अस्सी आई है। यानी कि यहाँ पे स्टॉक को देखोगे तो ऑलरेडी ये डिमांड जोन भी मिल रहा है, ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट मिल रहा है और यहाँ पे ये सेटअप भी बता रहा है कि स्टॉक मैक्सिमम यहाँ तक गिर सकता है, यहाँ से बाउंस बैक आ सकता है। तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से बहुत बढ़िया स्टॉक है, यहाँ से कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट मिलके स्टॉक बाउंस बैक कर सकता है। तो अभी सीएमपी चौबीस सौ के आसपास है, तो कल ओपन प्राइस पे बाय कर सकते हो, तेईस सौ साठ का स्टॉप लॉस लगा के पच्चीस सौ के टारगेट एक से तीन दिन में स्टॉक दिखा सकता है। तो आप इस स्टॉक को कल ओपन प्राइस पे बाय कर सकते हो। तो ये अपना तीसरा स्टॉक हो गया ceatltd जो आपको बाय करना है। अभी मैं आपको चौथा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है कोलगेट colpal. colpal को आपको बाय करना है, उसके पीछे का मैं आपको लॉजिक समझा देता हूँ। डेली चार्ट के ऊपर स्टॉक का नाम है colpal, बाय करने का सिंपल सा रीजन है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट यहाँ पे देखोगे तो एक बार सपोर्ट लिया, दूसरी बार सपोर्ट लिया, तीसरी बार सपोर्ट लिया और चौथी बार सपोर्ट लिया।
तो मैंने इतना ऑब्जर्व किया कि जब भी कोई स्टॉक में ट्रेंड लाइन का सपोर्ट तीन से ज़्यादा बार सपोर्ट आता है तो वो स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन होती है, उतना मुझे पता चल रहा है। तो यहाँ पे ऑलरेडी देखोगे तो तीन और चौथी बार यानी कि मिनिमम तीन से ज़्यादा होता है तो वो अच्छा सपोर्ट लेवल कहलाता है। तो यहाँ से स्टॉक को बाउंस बैक आने के 90 परसेंट चांस होते हैं। तो आपको कल स्टॉक को बाय करना है, लेकिन कब बाय करना है, आपको ये लेवल के ऊपर जाएगा तभी बाय करना है और ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो अभी सी एम पी उन्नीस सौ अड़सठ के आसपास है, तो आपको उन्नीस सौ पंचानवे के ऊपर बाय करना है, 1960 का स्टॉप लॉस लगा के 2070 के टारगेट एक से तीन दिन में स्टॉक दिखा सकता है, लेकिन वेट एंड वॉच करना है क्योंकि यहाँ पे देखोगे तो क्लोजिंग प्राइस और स्टॉप लॉस लेवल नजदीक यानी कि यहाँ से स्टॉक में इनवैलिड सेटअप हो सकता है। स्टॉक दोनों के बीच में ओपन होकर पहले नीचे आ गया तो वो क्या हो जाएगा, इनवैलिड सेटअप हो जाएगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो गाइज अपना चौथा और आखिरी स्टॉक था जो आपको बाय करना है, लेकिन लेवल के ऊपर जाएगा तभी बाय करना है। तो गाइज अगर आपको कुछ भी कमेंट है तो आप मतलब कुछ भी क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर कुछ भी स्टॉक के बारे में भी पूछना है तो भी कमेंट करके पूछ सकते हो। हो सके उतना मेरे को टाइम मिलेगा तो मैं उसका आंसर देने का ट्राई करूंगा। तो गाइज आज की वीडियो का अपना लाइक का टारगेट है 200, जो मुझे पूरे मतलब भरोसा है कि आप उसको अचीव करा लोगे। तो गाइज प्लीज़ आज के वीडियो के लाइक भी करके जाना और नए लोग आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। तो guys thank you very much, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में, लेकिन लाइक बटन दबा के जाना guys. Thank you, bye bye, take care.